इन्वेस्टर्स भी आपको पैसा देने के लिए तैयार होंगे, business को ग्लोबल लेकर जा पाएंगे, business को चलाने की लागत जो है वो कम हो जाए। कोचिंग इंस्टीट्यूट था, कोचिंग इंस्टीट्यूट में एक डायरेक्टर का ऑफिस भी होता है, उस ऑफिस से ही मैंने business करना शुरू कर दिया था। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है Dr. Amit Maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड का। हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग एंड एक्सपोर्ट करती है। आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी शोरूम और डीलरशिप शोरूम है। लेकिन ये business का शुभारंभ हमने एक बहुत बड़े स्केल से नहीं किया। इस business का शुभारंभ हमने bootstrap से किया है। और ये bootstrap क्या है, आज इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं। bootstrap से business का शुभारंभ करने के बाद धीरे-धीरे हमारे business का प्रॉफिट बढ़ने लगा और मैं पैसा इन्वेस्ट करने लगा और वो business बहुत ही कम समय में पूरे भारतवर्ष में फैलने लगा और हमारी कंपनी मेटास ओवरसीज लिमिटेड एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी बन गई। आज हम बात करेंगे how to bootstrap into business, एक business में bootstrap कैसे करें एंड गेट सक्सेस, और उसी business में सफलता कैसे हासिल करें, इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं। तो किसी भी business में bootstrap का मतलब होता है कि आपके पास जो लिमिटेड पूंजी है या अपनी सेविंग्स है, उसके साथ अपने business का शुभारंभ किया। अब प्रश्न ये उठता है कि बहुत सारे लोगों के पास खुद की सेविंग नहीं होती। तो बात करते हैं, अगर एक business को bootstrap करना है तो उसका तरीका क्या होगा और कैसे उसको हम सफलता की ओर ले जाएंगे और उस bootstrap business में किन-किन सावधानियों को हमें बरतना होगा ताकि हम एक बड़ी कंपनी बनाकर तैयार कर सकें। सबसे पहले है सोर्स ऑफ फंड। आप जो bootstrap करेंगे तो आपका जो सोर्स ऑफ फंड होगा वो सबसे पहला फंड होगा आपका अपना फंड। अगर मान लीजिए आप जॉब करते हैं और जॉब के कई वर्ष आपको हो गए हैं और आपने बहुत सारा पैसा इकट्ठा कर लिया है, तो आप उस छोटी सी पूंजी से भी business का शुभारंभ कर सकते हैं, या आप लोगों से बोरोइंग कर सकते हैं, अपने फ्रेंड्स, अपने रिलेटिव, अपने नोन से, या लोन के रूप में ले सकते हैं, चाहे फैमिली से, फ्रेंड से, रिलेटिव से। फ्रेंड्स, bootstrap का मतलब ही होता है कि आपने वो पूंजी किसी वेंचर कैपिटलिस्ट से, किसी इन्वेस्टर से इक्विटी को सेल कर कर नहीं ली और ना ही बैंक ने आपको लोन दिया है। क्यों? क्योंकि पास्ट परफॉर्मेंस आपके पास है नहीं। आप जब अपने business का bootstrap करेंगे तो आपके पास फंड्स के लिए केवल यही रिसोर्स होंगे, चाहे आपका खुद का पैसा हो, आपके फ्रेंड से लिया हुआ हो, आपकी फैमिली या आपके रिलेटिव से लिया हो। एक बार छोटी पूंजी इकट्ठी हो जाए तो आप बिल्कुल ना घबराएं, उस पूंजी से business का शुभारंभ कर दें। हाँ, जब आप business का शुभारंभ करेंगे ना तो कुछ बातों को आपको ध्यान रखना होगा, क्योंकि अगर उन बातों को आप ध्यान नहीं रखेंगे तो हो सकता है आपकी ये पूंजी डूब जाए। इसीलिए आपको क्या करना है, ये महत्वपूर्ण बातों पर ध्यान देना है। सबसे पहले कि जिस business का bootstrap आप करने जा रहे हैं उसके लिए प्रोडक्ट का जब सिलेक्शन आप करें तो वाइजली करें, बहुत सोच समझ के प्रोडक्ट का सिलेक्शन करें। अब सोच समझ का मतलब क्या है, कई बार हम किसी प्रोडक्ट को देखते हैं या किसी तरह के business को देखते हैं या हम अपनी हॉबी को देखते हैं, अपने पैशन को देखते हैं, तो हमें लगता है कि मुझे इस business में जाना चाहिए, मुझे अपने हॉबी को, अपने पैशन को या इस प्रोडक्ट को लेकर एक business खड़ा कर देना चाहिए।
जब भी आपके मन में ऐसा विचार आए ना, तो अपने आप से केवल ये तीन बातें पूछें। नंबर वन कि क्या जो प्रोडक्ट या सर्विस आप मार्केट में लॉन्च करने जा रहे हैं और आपको पूरा विश्वास है कि वो चलेगा क्योंकि आपका पैशन है, आपकी हॉबी है, तो सबसे पहले देखिए कि क्या वो किसी तरह की प्रॉब्लम को सॉल्व करता है पब्लिक की, मतलब समाज में या देश में किस तरह की ऐसी प्रॉब्लम है जिसका सोल्यूशन आप लेकर आ रहे हैं, या वैल्यू एडिशन करता है लोगों की लाइफ में। आपका जो प्रोडक्ट या सर्विस है वो लोगों के लाइफ में वैल्यू एडिशन करता है। अगर वैल्यू एडिशन करता है, उनकी लाइफ को और बेहतर बनाता है या उनके लिए एक मददगार प्रोडक्ट या सर्विस सिद्ध हो सकती है, तभी आप उस business में एंटर करें। या किसी समस्या का समाधान आपके हाथ में है जिसको लेकर आपने business का मॉडल बनाया और आप उस मॉडल को लॉन्च करने जा रहे हैं। अगर आप ये बात अच्छे से चेक कर लेंगे ना, तो मैं इस बात की आपको गारंटी देता हूं कि आपका प्रोडक्ट मार्केट में हिट होने वाला है, बशर्ते आप बाकी चीजों का भी ध्यान रखें। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो क्या है, आपके पास जो रिसोर्सेज हैं वो लिमिटेड है। अब लिमिटेड रिसोर्सेज से अगर आप कोई भी काम करेंगे तो और वो रिसोर्सेज वेस्ट हो जाएं तो कहीं ना कहीं आपका पैसा डूब जाएगा। तो आपको ध्यान का रखना है, आपको ध्यान इस बात पर रखना है कि आप जिन कस्टमर्स के साथ डील करना चाहते हैं, ऐसा नहीं है कि आपके पास एक अनलिमिटेड पूंजी है तो आप एडवर्टीजमेंट पे इन्वेस्ट कर दें, marketing में लगा दें, ब्रांड प्रमोशन में लगा दें, रिजल्ट आए या ना आए कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपके पास रिसोर्सेज लिमिटेड है और वो भी या तो खुद के हैं या आपने उधार लिए हुए हैं फ्रेंड्स, फैमिली और रिलेटिव से। तो आपको करना क्या है, target customer willing to buy, उन कस्टमर्स को टारगेट करना है जो उस तरह के प्रोडक्ट या उस तरह की सर्विसेज को खरीदने की इच्छा रखते हैं, और ना केवल इच्छा रखते हैं बल्कि रेडी टू स्पेंड, जो भी अमाउंट आपने रखा है उसका, जो भी आपने उसका प्राइस रखा हुआ है, उस प्राइस पर उस प्रोडक्ट को खरीदने की इच्छा रखते हैं, इच्छा रखने के साथ उस पैसे को खर्च करने की क्षमता रखते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको बहुत सोच समझकर अपने क्रिएटिव्स को डिजाइन करना है, अपनी इंफॉर्मेटिव Videos को डिजाइन करना है, अपने इंफॉर्मेटिव कंटेंट को डिजाइन करना है, ताकि जब कंज्यूमर उस एडवर्टीजमेंट को देखे तो सही प्रभाव उसके मन में पड़े और उस प्रोडक्ट को खरीदने की इच्छा और साथ में खरीदने के लिए पैसा खर्च करने के लिए वो तैयार हो। ये काम आपको करना है। अब प्रमोशन का जरिया क्या है, इससे रिलेटेड बहुत सारे Videos मैंने ऑलरेडी दिए हुए हैं, फिर भी आपको इस वीडियो में भी बता देता हूँ कि सोशल मीडिया प्रमोशन जब आप करते हैं तो वहां पर इनकम कैटेगरी भी आ जाती है, इंटेंट भी आ जाता है, इंटरेस्ट ऑफ पर्सन भी आ जाता है, कैटेगरी ऑफ पर्सन भी आ जाता है, एरिया टेरिटरी भी आ जाती है। तो उसकी सिलेक्शन के आधार पर आप एडवर्टीजमेंट करें ताकि आप लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ अच्छी लीड जनरेट कर सकें। और अच्छी लीड का मतलब क्या है, वो खरीदने के लिए इच्छुक भी हो और पैसा खर्च करने के लिए तैयार भी हो। तो ये काम आपको करना है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है ना, वो क्या करना है, प्री सेल टेक्निक का इस्तेमाल करना है। प्री सेल business स्ट्रेटेजी में एक बात बताती है कि किसी भी प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग मास में करके आपको रखनी नहीं है। प्री सेल का मतलब है पहले आप बेचेंगे, उसके बाद में उसका प्रोडक्शन करेंगे। आज बहुत सारे बिजनेसेस ऐसे हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट्स इस तरह के हैं जहां पर आप पहले ऑर्डर बुक करते हैं और ऑर्डर के आधार पर मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। तो आपको क्या करना है, मेक टू ऑर्डर वाला कॉन्सेप्ट पकड़ना है कि भाई मेरे पास सैंपल है, मैं आपको सैंपल दिखा सकता हूं, सैंपल देखकर आप पसंद कर लीजिए, जो भी ऑर्डर आप मुझे प्लेस करेंगे उसके एवज में मुझे कुछ एडवांस दीजिए और फिर मैं प्रोडक्शन करके मटेरियल आपको डिलीवर करूंगा। जैसे जब हमने इस business का सिलेक्शन किया मॉड्यूलर किचन के business का, तो आपको पता ही है मेरे लिए एक bootstrap था। और पूंजी मैंने कहाँ से इकट्ठी की, क्योंकि मैं ट्यूशन क्लासेस पढ़ाता था, होम ट्यूशन भी पढ़ाता था और मेरा कोचिंग इंस्टीट्यूट भी था। तो उससे जो सेविंग मेरे पास थी उससे मैंने bootstrap किया। अब जब bootstrap कर लिया तो मैंने एक बहुत बड़ा मैन्युफैक्चरिंग सेटअप नहीं लगाया पहले पहले मैंने कैटलॉग, ब्रोशर्स और कलेक्शन ऑफ इमेजेस, उन सबको इकट्ठा करके एक प्रपोजल तैयार किया, कस्टमर के लिए सैंपल तैयार किए और सैंपल दिखाने के बाद ऑर्डर बुक करना शुरू किया, जिसकी वजह से कम पूंजी में मेरा business शुरू हो गया। और उसके बाद प्रोडक्शन ऑन रिक्वायरमेंट, मैंने एक फार्मूला और देखा कि हम सिर्फ सैंपल बना के तैयार करेंगे और हमें जो मटेरियल सप्लाई करना है प्रोडक्शन ऑन रिक्वायरमेंट करना है, जब डिमांड होगी मार्केट में तभी मटेरियल को प्रोड्यूस करेंगे। इससे हमारी वर्किंग कैपिटल भी कम हो गई, प्रोडक्शन कॉस्ट भी हमें एक साथ लगानी नहीं पड़ी, जिसकी वजह से हम आसानी से अपने bootstrap business को नेक्स्ट लेवल तक ले जा सके, क्योंकि हमेशा हमें क्लाइंट से पैसा एडवांस मिलने लग गया। तो हमें यह भी ध्यान रखना है कि हम ऐसे business का सिलेक्शन करें जहां प्री सेलिंग हम कर सकें। और प्री सेलिंग का मतलब क्या है कि बेचेंगे पहले और बनाएंगे बाद में। इस सिद्धांत का हमने अनुकरण किया। Next, low cost operational system. आपको ऐसा सिस्टम डेवलप करना है जहां पर आपकी ऑपरेशनल कॉस्ट है ना, business को चलाने की लागत जो है वो कम हो जाए, क्योंकि आपके पास लिमिटेड पूंजी है। और bootstrap में अगर आपका business सक्सेस होता है तभी इन्वेस्टर्स भी आपको पैसा देने के लिए तैयार होंगे, तभी आप अपने business को ग्लोबल लेकर जा पाएंगे। तो हमने क्या किया, स्टार्ट वर्क फ्रॉम होम। अगर आप अभी जॉब करते हैं तो business का शुभारंभ आप अपने घर से करें। बहुत सारी लेडीज हैं, हाउसवाइफ हैं, स्टूडेंट्स हैं या जॉब वाले लोग हैं, वो सोचते हैं पूरा business सेटअप बनाएंगे तब काम शुरू करेंगे। नहीं, स्टार्ट फ्रॉम होम करें। आप देखिए दुनिया की बड़ी से बड़ी कंपनी भी कई बार उनकी केस स्टडीज में बताया गया है कि वो गैराज से शुरू हुई थी या गोडाउन से शुरू हुई थी या घर के बाथरूम से शुरू हुई थी, वहां पर उन्होंने अपना सेटअप लगा लिया था। तो आप वर्क जो शुरू करें अपने घर से शुरू करें। या मैंने कैसे शुरू किया था, क्योंकि मेरा कोचिंग इंस्टीट्यूट था, कोचिंग इंस्टीट्यूट में एक डायरेक्टर का ऑफिस भी होता है, उस ऑफिस से ही मैंने business करना शुरू कर दिया था। और धीरे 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 जब काम बढ़ता चला गया हम सेटअप बनाते चले गए। उसके बाद working space at low rent. अगर आपका काम ऐसा है कि वो घर से नहीं हो सकता तो आप जो वर्किंग प्लेस लेना, अपना वर्किंग स्पेस लें, वो ऐसी जगह पर लें जहां पर आपका रेंट जो हो वो लो हो। अगर रेंट आपका लो होगा ना, समझ लिया आपकी मंथली ऑपरेटिंग कॉस्ट कम होगी, और जितनी कम मंथली ऑपरेटिंग कॉस्ट होगी ना वो भी फिक्स, उतना ज़्यादा आसानी से आप business को बड़ा कर पाएंगे। क्योंकि नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ को अपॉइंट करना आसान है क्योंकि वो वेरिएबल कॉस्ट है। अगर आपको लगता है खर्चे पूरे नहीं हो रहे तो आप उस खर्चे को घटा सकते हैं, लेकिन अगर आपने ऑफिस सेटअप ऐसी जगह बना दिया जहां रेंट बहुत ज़्यादा है तो आप अपने बैक स्टेप अगर करते हैं तो आप फेल हो जाएंगे। इसीलिए ऐसी जगह पर ले जहां पर रेंट बहुत कम हो। या आप एक आजकल बहुत अच्छा स्टार्टअप्स के लिए एक ऑप्शन बन गया क्या, कोवर्क स्टेशन। आप बहुत सारे कोवर्क ऑफिसेज बने हुए हैं जहाँ बहुत सारे स्टार्टअप्स को एक टेबल, दो टेबल, दो चेयर, तीन चेयर, छोटा केबिन आसानी से मिल जाता है। तो स्टार्ट एट कोवर्क स्पेस, आप कोवर्क स्पेस से भी business का शुभारंभ कर सकते हैं। या एक तरीका और भी होता है, ऑफिस इन ऑफिस। आपके लिंक में, आपके रिलेशन में कोई ऐसा पर्सन हो, इसका ऑफिस सेटअप बहुत बड़ा है, उनसे बातचीत करके, उनसे को रिलेशन करके कि भाई सर मैं आपके ऑफिस में अपना ऑफिस बना लेता हूँ, यहीं के एड्रेस पर मैं काम करना शुरू कर देता हूँ। आज बहुत सारे जो इंटीरियर डिज़ाइनर्स हैं, आर्किटेक्ट्स हैं, जो अभी अभी पास आउट हुए हैं, उनके पास कैपिटल नहीं है अपना ऑफिस बनाने की, तो वो हमारी कंपनी में आते हैं, हमारे पास आते हैं, हमसे टाई अप करते हैं कि सर आपका इतना बड़ा ऑफिस सेटअप है, इसमें से एक केबिन मुझे दे दीजिए और मैं इसका एक नॉमिनल अमाउंट दे दूंगा या इतना परसेंट इंसेंटिव आपको दे दूंगा। तो हम लोग ऑफिस एंड ऑफिस में भी जब दूसरों को सपोर्ट कर सकते हो, तो समझ लीजिए आपको भी कोई ना कोई ऐसा व्यक्ति ज़रूर मिलेगा जो ऑफिस एंड ऑफिस में आपको सपोर्ट कर देगा और उसके ऑफिस एड्रेस का इस्तेमाल करके वहाँ के स्पेस को यूज़ करके आप आसानी से business का सेटअप कर सकते हैं। जब अच्छे से business सेट हो जाए तो अपना खुद का ऑफिस डिजाइन कर लें। And the next that is manage cash inflow and outflow. अभी सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है कि जब हम स्मॉल स्केल business को रन करते हैं ना, तो वहाँ लैक ऑफ कैपिटल हो जाता है। अब लैक ऑफ कैपिटल को समझना बहुत जरूरी है। फॉर एग्जाम्पल, आपके एक बायर ने प्रोडक्ट का ऑर्डर दिया और ऑर्डर के बिहाफ पर उसने टेन परसेंट एडवांस दे दिया, पर ऐसा तो नहीं है ना कि आपके business में नाइन्टी परसेंट प्रॉफिट है और आप दस परसेंट से सारा मटेरियल बना लेंगे। अब क्या होगा, उस दस परसेंट के साथ आपको अपना भी बहुत बड़ा कैपिटल उसमें इन्वेस्ट करना पड़ेगा ताकि आप प्रोडक्शन कर पाएं, जिसकी वजह से लैक ऑफ कैपिटल आपके पास होने वाला है। इसीलिए आपके पास इतना रिजर्व कैपिटल जरूर होना चाहिए ताकि आप प्रोडक्शन कर सकें और अपने मंथली खर्चों को मीटअप कर सकें। तो आपको करना क्या है, आपका ग्रॉस प्रॉफिट कितना है ये समझना है, आपका ऑपरेशनल कॉस्ट कितना है ये समझना है, आपका नेट प्रॉफिट कितना है ये समझना है। ध्यान से समझाता हूं इसको एक एग्जाम्पल के साथ। मान लीजिए आपने एक लाख रुपए का ऑर्डर लिया और आपके एक लाख रुपए के ऑर्डर पर आपका जो ग्रॉस प्रॉफिट है वो 25% है, मतलब पच्चीस हजार रुपए आपका यहां पर प्रॉफिट होने वाला है। लेकिन अगर आपकी ऑपरेशनल कॉस्ट पचास हजार रुपए महीना है तो ये एक ऑर्डर लेने के बाद भी आपको पच्चीस हजार का लॉस हो जाएगा, मतलब नेट प्रॉफिट नहीं, आपको नेट लॉस हो जाएगा। इसीलिए हमें सबसे पहले क्या काम करना है, सेल्स पर फोकस करना है। जब हमारे सेल्स का वॉल्यूम बड़ा होगा, मान लीजिए आपका सेल्स का वॉल्यूम एक लाख एक क्लाइंट ने दिया, एक लाख दूसरे क्लाइंट ने दिया, एक लाख तीसरे क्लाइंट ने दिया, और ऐसे करके आपका सेल्स का जो वॉल्यूम है वो तीन लाख रुपए हो गया।
अब तीन लाख रुपए में आपका प्रॉफिट मार्जिन 25% है ग्रॉस, तो पिचहत्तर हजार रुपए आपका प्रॉफिट हो गया। ये आपका ग्रॉस प्रॉफिट है। फ्रेंड्स, ग्रॉस प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट के बीच में ना एक ऑपरेटिंग कॉस्ट होती है, और business को ऑपरेट करने के लिए रेंट, इलेक्ट्रिसिटी, स्टाफ सैलरी और मिसलेनियस एक्सपेंसेस लगा के आपका पचास हजार रुपए का खर्चा है। तो समझ लीजिए आपको जो नेट प्रॉफिट हुआ वो पच्चीस हजार रुपये हुआ। इसका मतलब हमें मनी के इनफ्लो और आउटफ्लो को समझना बहुत जरूरी है। कई बार हमें कंफ्यूजन में आ जाते हैं कि यार ग्रॉस प्रॉफिट तो बहुत बड़ा है, लेकिन उस ग्रॉस प्रॉफिट के बिहाफ पर जब आप काम करेंगे, उस काम को करने में जो आपकी कॉस्ट आ रही है वो सारी ऑपरेशनल कॉस्ट है, और ऑपरेशनल कॉस्ट आपको घटाने के बाद ही नेट प्रॉफिट मिलता है। तो नेट प्रॉफिट कितना आने वाला है उसी के आधार पर आपको डिसाइड करना होगा कि कितनी वर्किंग कैपिटल आपको अपने पास रखनी है, कैसे पैसे को मैनेज करना है, पैसा कब कब आ रहा है, कहाँ कहाँ जा रहा है, मंथली एक्सपेंसेस कहाँ कहाँ हो रहे हैं और पैसे आने का रूटीन कब कब है, ये समझना बहुत जरूरी है। इसका मतलब आपको मनी को मैनेज करना बहुत जरूरी है। अगर आप मनी को मैनेज कर पाएंगे तो आप अच्छे से अपने business को एस्टेब्लिश कर पाएंगे, अपने bootstrap को नेक्स्ट लेवल ले जा पाएंगे। उसके बाद यही सारी बातें आपको ध्यान रखनी है अगर आप एक business को bootstrap लेवल पर शुरू करना चाहते हैं। Number one, source of fund आपका अच्छा होना चाहिए, सिलेक्शन ऑफ प्रोडक्ट वाइजली होना चाहिए कि आपका सही प्रोडक्ट आपके हाथ में हो, लिमिटेड रिसोर्सेज है उसका सही तरीके से यूटिलाइजेशन आपके पास होना चाहिए। Next, pre sale business strategy आपको अपनानी है। मैंने बताया था ऑर्डर पहले लेंगे, पेमेंट एडवांस लेंगे और फिर मटेरियल प्रोड्यूस करेंगे। उसके बाद लो कॉस्ट ऑपरेशनल सिस्टम आपका होना चाहिए, ऐसा ना हो कि कॉस्ट ऑफ ऑपरेशन ज़्यादा हो जाए। आप ये सोचकर business तो मेरा चल गया और बड़े हाई फाई जगह पर आप एक सेटअप बना लें तो पता चलेगा कि बहुत सारा जो ग्रॉस प्रॉफिट आपके हाथ में है उसको आने के बाद भी इतना नेट लॉस हो गया है कि जितना आप बियर नहीं कर पा रहे हैं और business बंद होने की कगार पर आ जाएगा। कैश के इनफ्लो और आउटफ्लो को आप ठीक से मैनेज कर पाए। जब आप ये सारे काम कर लेंगे ना तो आपका bootstrap सक्सेसफुल हो जाएगा, और जब सक्सेसफुल business होगा ना तो आप आसानी से अपने business में किसी को पार्टनर, किसी को डायरेक्टर, किसी को इन्वेस्टर, या आप अपने business का प्रपोजल बना के, पूरे business का प्लान बना के वेंचर कैपिटलिस्ट के पास, इन्वेस्टर्स के पास जाएंगे तो आप फंडिंग के लिए भी पिच कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था bootstrap business. और bootstrap business लेते समय अगर आप इन सावधानियों को बरतते हैं तो आसानी से आपका bootstrap सक्सेस होने वाला है और आने वाले समय वो bootstrap कंपनी एक बहुत बड़ी कंपनी बन जाएगी। जैसे हमारा छोटा सा bootstrap मॉडुलर किचन का business आज मेटास ओवरसीज लिमिटेड के रूप में पूरे भारतवर्ष में बड़े बड़े शोरूम चला रहा है। जनरली हमारा शोरूम दो ढाई हज़ार स्क्वायर फीट से लेकर और पाँच सात हज़ार स्क्वायर फीट तक का है। पूरे भारतवर्ष में फ्रेंचाइजी शोरूम के अलावा हमारा डीलरशिप नेटवर्क है और आज बहुत सारे लोग हमारे यहाँ फ्रेंचाइजी के लिए, डीलरशिप के लिए अप्लाई करते हैं। हम देखते हैं कि हमें यहाँ फ्रेंचाइजी या डीलरशिप देनी है या नहीं देनी। अगर उस व्यक्ति में दम है, क्षमता है काम करने की, पैसे कमाने की और एक हाई एंड क्लाइंट के साथ डील करने की, तभी हम उनको अपना फ्रेंचाइजी ऑफर करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप अगर अपने bootstrap को एक सक्सेसफुल कंपनी बनाना चाहते हैं तो ये स्टेप्स आपको जरूर फॉलो करने होंगे। इसके अलावा business से संबंधित आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो वो प्रश्न हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। आने वाले Videos में आपके सवाल का जवाब आपको जरूर मिलेगा। business से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो, उसके लिए चैनल को आप भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।